Twitter, Twitter, Twitter. I don't like Twitter, I avoid, but Twitter likes me, so I can't avoid. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि अगर Elon Musk इस दुनिया में ना होते तो क्या होता। नमस्कार मित्रों, Twitter के बोर्ड में शामिल लोगों ने Elon Musk को कहा कि Elon Musk तुम Twitter के मैक्सिमम शेयर होल्ड नहीं कर सकते। अच्छा जी, Elon Musk को धमकी, चैलेंज।
<laughs> I like it good.
वहीं Elon Musk जिसे मंगल ग्रह का देवता मानते हैं, वहीं Elon Musk जिसके सामने बड़े-बड़े बिजनेसमैन घुटने टेक देते हैं, उससे पंगा, पूरे Twitter को ही खरीद डाला। ठीक सुना आपने, Elon Musk ने Twitter को 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया है, यानी कि इतना पैसा कि श्रीलंका का आधा कर्ज चुकाया जा सकता है। लेकिन क्यों, क्या जरूरत थी जब आपके पास दुनिया के सबसे पावरफुल कंपनी है स्पेस एक्स, जिसमें बैठकर इन फ्यूचर हम मंगल ग्रह पर जाने वाले हैं। आपके पास दुनिया की सबसे पावरफुल कंपनी है टेस्ला मोटर, एक इंसान के दिमाग को कंट्रोल कर सकती है ब्रेन चिप, उस कंपनी के मालिक भी ठहरे। और सुनो, the boring company transportation company के मालिक भी ठहरे। क्या इतना कम था कि अब आपने एक और माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म Twitter को भी खरीद डाला? रुकिए जरा, मैं आपको इसकी पूरी कथा कहानी बताता हूं। 7 अगस्त 2018 ये वह समय था जिस समय Elon Musk के Twitter पर यूएसए ने बैन लगा दिया और इस चीज को Elon Musk ने freedom of speech का उल्लंघन समझा और आज Twitter को खरीद लिया। लेकिन अब खरीद तो लिया, करेंगे क्या? Number 1, Elon Musk Twitter पर एक एडिट बटन लाना चाहते हैं जिसमें आप अपने ट्वीट को एडिट भी कर सकते हैं। Number 2, Elon Musk Twitter के ट्रेंडिंग ऑप्शन को अवेलेबल करना चाहते हैं पब्लिकली, जिसमें आप यह समझ सकते हैं कि जो Twitter के ट्रेंड हैं वो कैसे आते हैं, यानी कि Twitter के ट्वीट ट्रेंडिंग में कैसे आते हैं। Number 3, fake bots. Elon Musk चाहते हैं कि Twitter पर जितने भी फेक बोट्स हैं जो हर 2 से 3 घंटे में एक ट्वीट करते हैं उनको हटाया जा सके। Number 4, subscription model. Twitter पर जो 90% रेवेन्यू होता है वो एड से आता है, लेकिन अब इसे Elon Musk सब्सक्रिप्शन मॉडल में बदलना चाहते हैं। लेकिन सवाल उठता है, खरीदेगा कौन इन सब्सक्रिप्शन मॉडल को? Twitter को खरीदने की सबसे बड़ी वजह जिसने Elon Musk को सबसे ज़्यादा मजबूर किया है, freedom of speech. Elon Musk चाहते हैं कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति ट्वीट कर सकता है, यानी कि आप मेरी भी आलोचना कर सकते हैं। साउंड्स क्रेजी राइट? इसके बारे में वीडियो के एंड में बात करेंगे। इसके अलावा जो जितने भी लेफ्ट और राइट विंग के जो फॉलोअर्स हैं उनके ट्वीट को बैलेंस में लाना। पहले सेंसरशिप बड़े स्केल पर चल रहा था, आपको पता होगा कि डोनाल्ड ट्रंप के Twitter पर बैन लगाना, कंगना रनौत के Twitter को बैन करना, ऐसे बहुत सारे अकाउंट्स हैं अब वापस रिकवर होने वाले हैं। वेल्स इसके अलावा जिनके पास Twitter के शेयर हैं उनको प्रति शेयर के हिसाब से वापस पैसे मिल जाए, यानी कि अब Twitter के जो शेयर हैं वो डिलिस्ट हो जाएंगे। In the last at the end एक सवाल ये उठता है क्या Elon Musk Twitter की चिड़िया को आज़ाद करने के बहाने बिजनेस करना चाहते हैं, क्योंकि उनके एक ट्वीट से किसी भी कंपनी के शेयर अचानक बढ़ने लग जाते हैं? दूसरा सवाल यह है, क्या Elon Musk पब्लिक के प्राइवेट डेटा का इस्तेमाल करना चाहती हैं? और तीसरा सवाल यह है कि क्या Elon Musk Twitter के भूतपूर्व सीईओ पराग अग्रवाल को अपनी कंपनी में नौकरी देंगे या फिर उन्हें किक आउट कर देंगे? वेल, इसका आंसर जो भी हो नीचे कमेंट में मेरे साथ जरूर शेयर करना। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, किसी को भी शेयर कीजिए लेकिन शेयर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले एक और नए टॉपिक के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।